हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों, ये वीडियो किन बच्चों के लिए है? ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जिसने अभी जून के मंथ में एनुअल मोड के ओपन बुक एग्ज़ाम दिए हैं SOL के। तो अब इस वीडियो में एक इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बताने आया हूँ। पिछले कुछ एक दो दिनों में बच्चों को मेल भेजे गए हैं SOL की तरफ से। अब समझिए ये मेल किन बच्चों को भेजे गए हैं। बहुत से बच्चों ने SOL में जब ओपन बुक एग्ज़ाम जून के मंथ में हुए हैं एनुअल मोड फाइनल ईयर या फिर सेकंड ईयर रिपीटेड स्टूडेंट्स के, तो बहुत से बच्चों ने क्या करा था कि जब वो अपने डैशबोर्ड का इस्तेमाल करके, अपने OBE का पोर्टल का इस्तेमाल करके अपनी answer sheet को अपलोड कर रहे थे, तो उसमें एक नीचे प्रीव्यू एंड सबमिट और फिर उसके बाद फाइनल सबमिट का ऑप्शन होता है। उसको करने के बाद आपका सारा प्रोसीजर कंप्लीट होता है OBE exam का। लेकिन बहुत से बच्चों ने उस फाइनल सबमिट पर क्लिक नहीं किया था, जिसकी वजह से हम बार-बार आपसे ये बोल रहे थे कि आप रिस्क में हो कि आपके answer sheet अपलोड होंगी, एक्सेप्ट करी जाएंगी या नहीं। लेकिन अभी पिछले कुछ दिनों में काफ़ी बच्चों को SOL की तरफ से ईमेल भेजा गया है कि आपके जो रिस्पॉन्स थे वो ऑटोमेटिकली सबमिट कर लिए हैं SOL ने। इसका सीधा-सीधा मतलब ये है दोस्तों, यहाँ पे मैं अगर सिंपल लैंग्वेज में समझाऊं कि ऐसे बच्चे जिसने OBE पोर्टल पर अपनी answer sheet अपलोड तो करी थी लेकिन फाइनल सबमिशन नहीं किया था, तो उन बच्चों का रिस्पॉन्स ऑटोमेटिकली सबमिट कर लिया है SOL ने। अब ऐसा हो सकता है कि आप में से जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं उन बच्चों के साथ भी ये दिक्कत हो कि उन्होंने ऑटो उन्होंने फाइनल सबमिट पर क्लिक नहीं किया था, लेकिन answer sheet की पीडीएफ अपलोड करी थी लेकिन फाइनल सबमिट पर क्लिक नहीं किया था, तो उनको मेल भी नहीं आया अब तक, ऑटो रिस्पॉन्स का भी मेल नहीं आया, ये जो मेल आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। तो हो सकता है आपको मेल नहीं भेजा गया हो SOL की तरफ से, लेकिन जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस कह रहा है कि वो जो रिस्पॉन्स है आपका वो ऑटोमेटिकली सबमिट हो चुका होगा, क्योंकि बहुत से बच्चों को, इवन मैंने खुद Instagram पे काफ़ी बच्चों ने मुझे स्क्रीनशॉट भेजे हैं ईमेल के जो उनके पास रिसीव हुआ है, तभी मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ कि जिन बच्चों ने फाइनल सबमिट पर क्लिक नहीं किया था उन बच्चों के रिस्पॉन्स ऑटोमेटिकली सबमिट हो गए हैं। ठीक है, ये अपडेट आपको मैं इस वीडियो में देने आया था। हो सकता है आपका केस भी ऐसा हो और हो सकता है आपके रिस्पॉन्स भी ऑटोमेटिकली सबमिट हो गए हों, लेकिन आपको हो सकता है मेल नहीं पहुंचा गया हो, या हो सकता है आगे आने वाले टाइम में आपको SOL मेल भेज दे। तो ये मैं आज की इस वीडियो में अपडेट देने आया था। आई होप आपको वीडियो यूज़फुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर करिएगा। Thank you.